इसका सुलूशन देखा था आज के इस वीडियो में देखा था आज के इस वीडियो में देखा था इसका तोटल सुलूशन आप देखने वाले इसका सिनॉप्सिस आप पढ़ लेना ज्यादा डिफिकल नहीं है देखो श्वन, फर्स्ट क्या दिया है, इन फिगर, एंगल ACD is an exterior angle, देखो ACD यह क्या है श्वन, exterior angle है, आफ टैंगल ABC, इस टैंगल ABC का exterior angle है, एंगल B मुझे कितना दिया है श्वन, एंगल B 40 दिया है, और यह एंगल A 70 degree दिया है, तो एंगल ACD find करना है श्वन, तो आपको य गिवन क्या दिया है, आउंगल B 40 degree, आउंगल A 70 degree, आउंगल ACD is an exterior envelope, आउंगल ABC, यह भी मुझे गिवन दिया है, तो exterior angle है श्वन, एंगल A और आउंगल B का addition, तो आउंगल 70 दिया है, आउंगल A और आउंगल B 40 दिया है, तो यह कितना हैंगा, therefore angle ACD equal to 110, उसके बाद second question दे out the values of XYZ, अभी दिखोर श्वन, इसमें मुझे क्या दिया है, X plus 100, आउंगल X plus 100, यह interior angle श्वन, तो इसका addition क्या आता है, interior angles in linear pair, यह linear pair है, तो इसका addition कितना हैंगा, 180 angles in linear pair, अभी दिखोर श्वन, X की value मुझे find करना है, तो मैं क्या लिखोंगा, X equal to, X equal to 180 minus 100, यह 100 right hand side में minus में जाएंगे, 180 minus 100 which is equal to 80, therefore the value of X equal to 80, उसके बाद next questions, next है, now Z equal to, Z plus 140 equal to 180, angles in linear pair, तो ऐसी angle Z में find कर रहा हूँ, 180 minus 140 कितना हैंगा angle Z, 40 degree, उसके बाद देखो श्वन, angle X plus angle Y equal to 140 है, यह क्या exterior angle property है, श्वन, तो angle X कितना हैंगा, 80 degree plus angle Y equal to 140, तो angle Y में यह से find कर लूँगा, 140 minus 18 which is equal to 60 degree, तो यह होगा है, श्वन, X is day 8 का, day 13 का solution, उसके बाद, देखो श्वन, day 14, day 14 में क्या दिया है, श्वन, इसका solution, देखो, draw an acute angle, acute angle हैंगे क्या होता है, the angle which is less than 90 degree is called an acute angle, draw an acute angle, after angle, PQR, draw all its altitude, name the point, concurrence 0, देखो श्वन, यह मैंने 0 point निकाला है, मैंने diagram पेंसे निकाल लिए, ताकि आपको दिखनी चाहिए, लेकिन जब आप इसको solve करोंगे अपने test book, अपने register में, तो आपको पेंसे से लिखना है, कोई भी डाइग्राम, mathematics की कोई भी डाइग्राम आप निकालोंगे, ता आपको पेंसे निकाल लिए, यह आपे वीडियो में clear दिखना चाहिए, इसलिए मैंने पेंसे निकाल लिए, लेकिन आप पेंसे से निकाल लिए, तो देखो, पॉइंट पी से मैं इक अल्टिवूट निकाल रहूँ, यहाँ से अल्टिवूट निकाल रहूँ यहाँ पेंसे निकाल रहूँ तो यह डिस्टंस, यह डिस्टंस, वे क्या रहेंगा? इसका पॉइंट तीनों का altitude, altitude तो रहने हाइध इसका point of intersection क्या है? से में O है तो यह हो क्या श्वन फर्स्ट एक्जम्पल उसके बाद नेक्स देखों नेक्स कुन सा एक्जम्पल है सेकंड ड्रा दर राइट अंगल आप ट्रेंगल एक्स वाई जेट ड्रा इट्स मेडियन्स एन्ड शो दाट देर पॉइंटस ऑप अंदकुरूंस पाई जी ड्रा और राइट अंगल ट्रेंगल एबीसी यह राइट अंगल ट्रेंगल एबीसी एक्स वाई जेट यह ने एंगल वाई कितना हैंगा नाइटी डिग्री आएंगा अभी देको इसकी मेडियन्स ट्वन यहाँ से मैं यह निकल रहा हूँ यहाँ से निकल रहा हूँ और यहाँ से निकल रहा हूँ तो इसका पॉइंट क्या है पॉइंट जी क्या है मेडियन है जो तीन मेडियन है यह इस पॉइंट जी में मीट हो रही है उसके बाद next test one देखो third question in right angle triangle if length of hypotenuse is 15 अगर right angle triangle में length है height of hypotenuse की 15 then find length of median of the hypotenuse तो hypotenuse मुझे दिया है श्वन length of hypotenuse दिया है 15 cm तो यह formula आपको use करना है श्वन median यह किसे हाप रहती है median is always half of its hypotenuse तो यह half into hypotenuse कितना है 15 है इसको अगर मैं calculate कर रहा हुते इसका answer आता है श्वन 7 by 5 therefore the median is 7 by 5 cm तो यह हो गया 14 का 14 का solution दे 14 का solution तो आज का वीडियो में stop कर रहा हूँ श्वन वीडियो अगर अच्छा लगता है तो इसको like करो, share करो और comment करो, next video में श्वन हम this 15 और section का solution देखते हैं करो